Hello friends, welcome back to my channel Sneha mom lifestyle. So friends, आज के वीडियो में हम जानेंगे ABD सरकमफरेंस इस पैरामीटर के बारे में। अगर आपने अल्ट्रासाउंड कराया होगा मतलब 19 वीक के बाद, तो वहाँ पर आपने कुछ पैरामीटर देखे होंगे Ultrasound report में। सो फ्रेंड्स, क्या होता है इन अल्ट्रासाउंड का जो मीनिंग होता है वो हम आम इंसानों को मतलब आम लोगों को नहीं पता होता, ना ही डॉक्टर हमको एक्सप्लेन करते हैं कि एग्जैक्टली इनका क्या मीनिंग होता है। सो, एक क्यूरियोसिटी रहती है कि इसका क्या मीनिंग होना चाहिए और वीक बाय वीक बेबी का मेजरमेंट कितना होना चाहिए इन पैरामीटर्स के पैरामीटर्स का। पर सो फ्रेंड्स, ये जो पैरामीटर्स है वो इसलिए मेजर किए जाते हैं ताकि बेबी का एस्टिमेट वेट निकाला जाए उस वीक के हिसाब से। और एक फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपके बेबी का जो मेजरमेंट है मेरी इस अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा होती है तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि day by day, week by day, week by week हो सकता है आपका रिपोर्ट डिफरेंट हो और थोड़ा कम ज़्यादा भी चलता है। सो डोंट वरी। तो चलिए देखते हैं कि ABD सरकमफरेंस क्या होता है। ये मेरे बेबी बॉय की रिपोर्ट है और ये मैंने 19 वीक में कराई थी। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो ABD सरकमफरेंस, इसका मतलब है एब्डोमिनल सरकमफरेंस, बेबी की जो पेट की गोला है उसका मेजरमेंट। तो यहाँ पर 149 mm दिया गया है, पर यहाँ पर 20 वीक के हिसाब से हो सकता है फ्रेंड्स अगर आपके अल्ट्रासाउंड में थोड़ा कम या ज़्यादा मेजरमेंट हो तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीक बाय वीक और डे बाय डे थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता भी है। सो यू डोंट वरी. मैंने बस ये वीडियो आपके एक इंफॉर्मेशन के लिए बनाई है। अगर अगर आपको इसको लेकर कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ फ्रेंड्स मैं एक चार्ट आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वहाँ पे आप वीक बाय वीक बेबी का ABD मतलब एब्डोमिनल सरकमफरेंस कितना होता है वो देख सकते हैं, उसको आप उससे आपको एक आइडिया आ जाएगी। सो uh, इस वीडियो को एक इंफॉर्मेटिव तौर पर लिए, ज़्यादा अगर कम या ज़्यादा तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, आई होप आज का वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़रूर शेयर कीजिए। और uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नेक्स्ट पैरामीटर के बारे में। और मैंने मेरे चैनल पर मेरे pregnancy और अल्ट्रासाउंड रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, अगर आपको देखना चाहे तो ज़रूर देखिए। सो फ्रेंड्स, अब देखिए चार्ट वीक बाय वीक के हिसाब से कि ABD सरकमफरेंस कितना होना चाहिए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।